ये तीन पेपर कटिंग एक TGT PGT की तैयारी करने वाले एक अभ्यर्थी मित्र ने भेजा हमको और ये पूछा है हमसे कि अगर पेपर ये सही है तो मैं टीजीटी का एग्ज़ाम नहीं दूंगा क्योंकि नौकरी प्राइवेट हो गई है। तो यही तीनों पेपर कटिंग पे मेरा ये वीडियो है और उनका जो समाधान है या उनका जो कहना था, मुझे लग रहा है कि धारा बारह, अट्ठारह और इक्कीस पे शायद उनका प्रश्न है। तो आज का वीडियो इसी पे है और मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन काफ़ी लोगों के लिए है जो पूछना चाहते हैं। तो पहले देखते हैं कटिंग क्या है। पहला है अनुशासनहीनता पर इंटर कॉलेज के शिक्षक की सेवा समाप्त, शॉकिंग न्यूज़ है। फिर नेक्स्ट चलते हैं, क्या दिया, प्रबंध समिति का दखल राजनीतिक अड्डे बने स्कूल, दो है, उन्होंने स्क्रीनशॉट्स भेजा है मेरे पास, और अनुशासनहीनता के आरोप पर शिक्षक निलंबित। अब एक एक को डिकोड करेंगे और आपको एक्चुअल फैक्ट क्या चल रहा है ये चीज़ बताएंगे, क्योंकि हम लोग उस विभाग में हैं और तो हमको शायद आप लोगों से अच्छी जानकारी हो। पहला है प्रयागराज का ही है, पंडित जवाहरलाल नेहरू इंटरमीडिएट कॉलेज भूपतपुर में कार्यरत सहायक अध्यापक परीक्षित पर आरोप है कि गृह परीक्षा के समय डेस्क पर पैर फैलाकर सो रहे थे। उन पर बाउंड्री वॉल फांदकर विद्यालय में प्रवेश करने, सुचारू रूप से शैक्षिक कार्य न करने और प्रबंधक की ओर से उन्हें कारण बताओ नोटिस दिया गया, जिसका उत्तर न देने पर विद्यालय प्रबंध समिति ने उन्हें निलंबित कर दिया। ठीक, अब दूसरा है अनुशासनहीनता पर इंटर कॉलेज की शिक्षक सेवा शिक्षक की सेवा समाप्त। अब चलते हैं जो मेन मुद्दा है कि क्या उनको पेपर देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। तो मेरा ये मानना है पेपर हंड्रेड परसेंट दीजिए, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। यूपी में आप अगर नो देखेंगे तो चार हज़ार से ऊपर माध्यमिक स्कूल हैं, ठीक, फोर थाउजेंड एबव। तो टीचर कितने होंगे आपको अनुमान लगाना चाहिए। तो इतने लोगों में ये घटना जब से ये नियम लागू हुआ है तब से केवल दो या तीन या राउंड फिगर मान लीजिए चार, चार ही लोग पास ये घटना है, ठीक है। तो इस परिप्रेक्ष्य में मेरा एक सवाल आप लोगों से है, आए दिन आप देखते हो train accident, motorcycle accident accident, तो क्या आप लोग मोटरसाइकिल चलाना छोड़ दे रहे हैं? क्वेश्चन है, जनरल क्वेश्चन है, नहीं छोड़ते ना, तो फिर पेपर देना क्यों छोड़ रहे हैं आप लोग? मैं इस पर एक डिटेल वीडियो भी बनाऊंगा, लेकिन आपको मोटा मोटा समझा देता हूं कि धारा 18, धारा 12, धारा 21 है क्या चीज़ और किससे आपका संबंध है और होता क्या है एक्चुअली में, ठीक है। तो देखते हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड भंग होने से शिक्षक पदोन्नति धारा 12, मतलब कि आपके प्रमोशन को लेके आपके धारा 12 है। धारा 12 इसमें प्रमोशन क्या होता है, जैसे कि आप अगर ज्वाइन करते हैं माध्यमिक में, तो पाँच साल बाद, तीन साल बाद आपको, अगर आपके पास मास्टर डिग्री है तो आपको प्रमोशन होंगे, ठीक है। तो पहले ये प्रमोशन आपके मैनेजिंग के पास फिफ्टी परसेंट चांस थे और आयोग के पास, तो इस पे ये ख़त्म करने की बात चल रहे हैं। तो इससे भी जो लड़के नए ज्वाइन कर रहे हैं या भर्ती होने के लिए पेपर की तैयारी करनी है कर रहे हैं, उनकी इससे कोई मतलब नहीं, ये बात की बात है। तो पहले आप पेपर दीजिए, ठीक। दूसरा है आपका शिक्षक पदोन्नति हो गया, तदर्थ प्रधानाचार्य वेतन। तदर्थ प्रधानाचार्य वेतन प्रिंसिपल्स के लिए है, इन फ्यूचर आपका होगा। उसमें क्या है कि जैसे जिस स्कूल में आयोग से प्रिंसिपल नहीं है, ठीक है, तो उनकी जगह स्कूल का सीनियर ही, कॉलेज का सीनियर ही प्रिंसिपल बनता है और उसको जो पेमेंट मिलेगी आयोग के टीचर के बराबर ही ग्रेड पे मिलेगा उसको। इस पे भी ख़त्म करने की बात चल रही है, अभी फाइनल कुछ भी नहीं है, ध्यान रखिएगा। और धारा 21 क्या है, क्योंकि हमारे स्कूल में भी अभी चल ही रहा है सब। धारा 21 क्या है? धारा 21 है शिक्षा सेवा, ठीक है। शिक्षा सेवा क्या था कि पहले कोई भी डिसीजन लेना होता किसी को हटाने के लिए या उसके लिए, तो आयोग से परमिशन लेना पड़ता था, आयोग से, ठीक है। अब आप जो 21 पे जिस पे बात हो रही है, अभी तक किसी को सस्पेंड कर दिया गया है और सस्पेंड के कोई आदमी सस्पेंड रहता है तो दो महीने बाद उसको अपने आप ही बहाल हो जाता है, ठीक है। उसमें करने की कोई कार्रवाई जरूरत नहीं है। दो महीने पेमेंट आपका रुकेगा, उसके बाद जब ज्वाइन करेंगे तो पूरा पेमेंट मिलेगा, तो इसमें भी डरने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा सस्पेंड करने के बाद फिर डीआईएस अपनी आख्या, क्योंकि इंस्पेक्टर पद है, अपनी आख्या देगा, अपना रिपोर्ट देगा, वो रिपोर्ट जीडी के पास जाएगा और जेडी उस पर संतुति देगा, ठीक है। तो कुछ लोगों का कहना था कि कॉलेजों के जो मैनेजिंग है इतने पावरफुल हैं कि वो इनको दबा लेंगे, लेकिन अभी तक जब से ये है, अभी तक मुझे नहीं लग रहा है कि जिस डिस्ट्रिक्ट में मैं हूँ किसी पे ऐसी कार्रवाई हुई हो, ठीक है। और हकीकत यही है कि इतने बड़ा स्कूल का वो है और इतने लोग हैं, तो कुछ गिने चुने लोग, तो क्या ये गिने चुने लोग की इसके अलावा भी कुछ गलतियां होंगी कि नहीं होंगी, ये बताइए मेरे को, होनी चाहिए, क्योंकि अधिकांशतः माध्यमिक स्कूलों में बहुत से ग्रुप हैं, राजनीतिक ग्रुप भी हैं, ठीक है। और अगर पांचों उंगलियां एक जैसी हैं तो होंगी नहीं, उसमें ऊपर नीचे सेम उसी तरह। हाँ, पावर बढ़े हैं प्रबंधक के, इसमें कोई डाउट नहीं है, पावर इंक्रीज हुए हैं और डर है, इस पे भी बात हो रही है। और ख़ासकर मैं आपको न्यूज़ दिखाता हूँ, ये ये जिसमें राजनीतिक जो हम लोगों का ग्रुप है माध्यमिक शिक्षक परिषद वाला, ये लोग भी काम कर रहे हैं, ठीक है। और बात चल रही है, लेकिन इसमें डरने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं है कि आप पेपर ही नहीं देंगे या डर रहे हैं या प्राइवेट हो गए, ऐसा कुछ नहीं। आप लोग निश्चिंत होकर पेपर दीजिए और सिलेक्शन लीजिए, बात की बात बाद में ज्वाइन करना ना करना आपकी इच्छा है, ठीक है। तो एज ए बड़ा भाई समझाना मेरा फ़र्ज़ था, आगे आपकी इच्छा, ठीक है। इसके साथ ही जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। हाँ, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो उनको भेजिएगा जिनको इस चीज़ की ज़रूरत हो, ठीक है। Thank you.